नमस्कार दोस्तों, voter id card का नया अपडेट आ चुका है कि आप लोग न्यू voter id card के लिए किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही हम इस video में ये भी डिस्कस करने वाले हैं गाइस कि अगर आप लोगों ने voter id card के लिए पहले से अप्लाई किया हुआ है तो आप लोग कैसे ट्रैक करेंगे कि आपके voter id card की प्रोसेस कहाँ तक कंप्लीट हुई है। तो इस video को ध्यान से देखिएगा गाइस। मैं हूं Pradeep Prajapat, चलिए शुरू करते हैं। Voter id card apply करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगी, जिसकी लिंक आप लोगों को इस video के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। अगर आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड करना चाहते हो गाइस तो इजीली आप लोग प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद आप लोग इसे ओपन कर लीजिए। जब आप लोग फर्स्ट टाइम इसे ओपन करोगे तो आप लोगों के सामने कुछ इस टाइप से प्रोसेस होगी। Then आप लोगों को यहाँ पे Disclaimer दिया हुआ है गाइस, आप लोग इसे पढ़ लीजिएगा। Then I agree पे क्लिक करके यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करोगे उसके बाद आप लोग यहाँ पे मोबाइल नंबर और पासवर्ड कोई भी क्रिएट करना है। अगर आप लोगों ने पहले से कर रखा है साइन इन तो आप लोगों को यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। अगर आप लोगों ने पहले से नहीं कर रखा है गाइस तो आप लोग यहाँ पर न्यू यूजर पे क्लिक करके इजीली इसे साइन इन कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोगों को यहाँ पर अपनी आईडी नहीं बनानी है, डायरेक्टली आप लोगों को voter id card के लिए अप्लाई करना है तो स्किप लॉगिन पे क्लिक करना होगा। Then अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हो गाइस कि आप लोगों के सामने कुछ ऑप्शंस आ रहे होंगे, राइट। तो अब आप लोग क्या करना है, फॉर्म पर क्लिक करना है। जो फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहीं पर, इस पर क्लिक करने के बाद अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना होगा। अगर आप लोग न्यू अप्लाई कर रहे हो तो हम यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन न्यू पे क्लिक कर देते हैं। Then जैसे आप लोग अप्लाई करोगे तो यहाँ पर न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन और यहाँ पे ओवरसीज वोटर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा, तो हम न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। Then यहाँ पर आप लोगों को आपका नाम डालना होगा, हम अपना नाम डाल देते हैं सपोज, इसमें कोई इशू नहीं है गाइज। मैं यहाँ पर जो भी इन्फॉर्मेशन डाल रहा हूँ वो सारी रॉन्ग रहेगी, राइट। मैं केवल आपको बताने के लिए यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन डाल रहा हूँ कि आप लोगों को इस टाइप से डालना होगी। तो यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि आप लोग के सामने कुछ इस टाइप से ऑप्शन आ चुका है। अब आपको क्या करना है, let's start पे क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग let's start पे क्लिक करोगे उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर देख रहे हो लिखा हुआ आ रहा है आपके सामने, are you apply for the voter ID first time, तो यस पे क्लिक करके आपको नेक्स्ट करना होगा। Then यहाँ पर लिखा हुआ है guys, are you citizen of India, yes कर दीजिए अगर आप लोग इंडिया में रहते हो तो। उसके बाद स्टेट, स्टेट डाल दीजिए आप लोग जो भी स्टेट हो आप लोगों की, तो हम यहाँ पे स्टेट डाल देते हैं मध्य प्रदेश, क्योंकि मैं मध्य प्रदेश में रहता हूँ गाइस, राइट। Then यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ कुछ भी डाल दीजिए गाइस। सपोज हम कुछ लेटेस्ट डेट ऑफ बर्थ डालते हैं जहाँ पे हम 2000 के पहले की, जहाँ से हमें ये पता चल जाएगा कि हम 18 ईयर के हुए हैं या नहीं, तो हम 97 डाल देते हैं, कोई इशू नहीं है गाइस। उसके बाद नवंबर कर देता हूँ मैं, क्योंकि हमको अठारह साल वाले बंदे ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं गाइस। तो हम यहाँ पे अठारह साल का जो भी हो चुका है वो अप्लाई कर सकता है इस प्रोसेस से। तो हम यहाँ पे ट्वेंटी फोर कर देते हैं। अगर आप लोग ईयर काउंट करोगे तो अठारह से ज़्यादा ही हो रहा है, चौबीस तेईस के आसपास हो रहा होगा, राइट। देन यहाँ पे आप लोगों को कौन सा डॉक्यूमेंट्स आप लोग अपलोड करना चाहते हो, तो यहाँ पे आप लोग टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आधार कार्ड पे करना चाहते हो, birth certificate, marksheet, Indian passport, PAN card, driving licence, जो भी आप लोगों के पास हो वो क्लिक कर दीजिए उस पर। हम आधार कार्ड करते हैं गाइस। उसके बाद आप लोगों को अपलोड करना है वो डॉक्यूमेंट जो आप लोगों ने सिलेक्ट किया। हमने आधार कार्ड किया तो हम आधार कार्ड यहाँ से करेंगे, राइट। देन अगर आप लोग डिजी लॉकर से डायरेक्टली यहाँ पर अपलोड कर सकते हो, अगर आप लोगों ने डिजी लॉकर पे कोई भी डॉक्यूमेंट अपना रख रखा है वहाँ से अगर करना चाहते हो तो ईजिली कर सकते हो, राइट। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर जो दिया हुआ enter the unique number return, यहाँ पे आप लोगों को आपके आधार कार्ड का नंबर डालना है। अगर आप लोगों ने पैन कार्ड डाला है तो पैन कार्ड का, पासपोर्ट या फिर जो भी आप लोगों ने डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया उसका नंबर आप लोगों को यहाँ पे डालना है। उसके बाद अपलोड पे क्लिक करना होगा। डॉक्यूमेंट का नंबर डालने के बाद आप लोगों को आपका डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेना है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद आप लोगों को नेक्स्ट पे क्लिक करना है गाइस। जैसे आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे अपनी पिक्चर अपलोड करना होगी, जो पिक्चर आप लोग voter id card पे रखना चाहते हो। तो अपलोड पिक्चर पे क्लिक करके आप लोग फोटो सेलेक्ट कर लीजिए अपना। फोटो सिलेक्ट करने के बाद आप लोगों को अपर स्लाइड करना है और यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आप लोग नाम डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर अगर आप लोगों का हिंदी में नाम गलत होता है गाइस तो आप लोग उसे रीटाइप कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप लोग surname of applicant in any जो भी आप लोग डालना चाहते हो वो डाल दीजिएगा। तो हम यहाँ पर डाल देते हैं प्रजापत, हमारा सरनेम प्रजापत है गाइस, तो हम यहाँ पे प्रजापत डाल देते हैं। यहाँ पर आप लोग को प्रदीप ही डालना था, हमने पूरा नाम डाल दिया था गाइस। मैं इसे वापस से कम कर देता हूँ, राइट। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो Pradeep Prajapat लिखा हुआ आ चुका है। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, मेल आईडी आप लोगों की डालनी है, और आप लोग अगर विजुअली बना रहे हो तो विजुअली डाल दीजिएगा गाइस, या लोकोमोटिव हो तो, या फिर अदर पे आप लोग क्लिक कर सकते हो, राइट। सारी चीज़ें सिलेक्ट करने के बाद आपको करना है नेक्स्ट। जैसे आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको enter the name of relative का डालना होगा, रिश्तेदार का नाम जिस पे बना रहे हो आप लोग। तो हमने यहाँ पे फादर सेलेक्ट कर रहे हो, अपने फादर का नाम हम यहाँ पे डाल देते हैं कुछ भी। तो जैसे हम यहाँ पे कोई भी एग्जाम्पल के लिए डाल देते हैं राजकुमार प्रजापत, राइट। तो हमने यहाँ पे डाल दिया गया, तो यहाँ पे नीचे ऑटोमेटिकली आ जाएगा सही जो भी होगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। देन अब आप लोगों को यहाँ पे आपके एड्रेस की सारी डिटेल डालनी होगी। तो सारी एड्रेस की डिटेल डाल दीजिएगा guys, house number, house number in regional, उसके बाद आप लोग स्टेट जो भी जिस भी एरिया में रहते हो वो डाल दीजिएगा। उसके बाद आप लोग एरिया डाल दीजिएगा, विलेज, और यहाँ पे जो भी जहाँ भी आप लोग रहते हो। उसके बाद post office, pin code, area, ये सारी डिटेल आप लोगों को डालना होगी गाइस। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, एक एड्रेस प्रूफ यहाँ पे अपलोड करना होगा, जो भी आप लोग करना चाहते हो। जैसे कि हम यहाँ पे क्लिक करके आप लोगों को बताते हैं, टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके कि आप लोग यहाँ पे क्या करना चाहते हो, राइट। तो आप लोगों के पास इतनी सारी ऑप्शंस अवेलेबल, आप लोग आधार कार्ड करना चाहते हो, ड्राइविंग लाइसेंस करना चाहते हो, जो भी करना चाहते हो उसे आप लोग अपलोड कर दीजिएगा। हम आधार कार्ड करते हैं, राइट।
सारी चीज़ें सिलेक्ट करने के बाद आप लोगों को नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करोगे गाइस तो यहाँ पर आ जा रहा है कि आप लोगों को साफ साफ लिखा हुआ भी दिख रहा होगा enter name of applicant, right. तो यहाँ पे आप लोग अपना नाम डाल दीजिएगा, हम डाल देते हैं Pradeep Prajapat. उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे प्लेस डाल दीजिए इंदौर। डन पे क्लिक कर रहे हैं गाइस, लेकिन उसके पहले आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कुछ दिया हुआ है। जब से भी आप लोग उस एड्रेस पे रह रहे हो जिस एड्रेस की डिटेल आप लोगों ने दी है उस एड्रेस की डेट डाल दीजिएगा यहाँ पे। उसके बाद डन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप लोग डन पे क्लिक करोगे गाइस तो आप लोगों की सारी डिटेल यहाँ पर दिख जाएगी। आप लोग सारी डिटेल चेक कर लीजिएगा। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप लोग कंफर्म पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोगों के सामने एक आपके सामने सारा नंबर आ जाएगा। आप लोगों की जो भी डिटेल वगैरह आप लोगों ने फिल करी है, मीन्स एक नंबर आएगा इस थोड़ा सा आप लोगों को पेशेंस रखना है। जैसे आप लोग थोड़ी देर वेट करोगे उसके बाद यहाँ पर आप लोगों के सामने एक नंबर दिया हुआ है गाइस, जहाँ पर लिखा हुआ है your reference ID is, और यहाँ पे एक नंबर दिया हुआ है गाइस जिसे हमने हाइड कर दिया है क्योंकि हमारा जो भी रेफरेंस आईडी रहता है वो पब्लिश हो जाता है गाइस, राइट। तो इस टाइप से आप लोगों को भी एक आईडी नंबर मिल जाएगा। देन अब आप लोगों को अगर आपका voter id card ट्रैक करना है तो ट्रैक करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को क्या करना होगा, इसको होम पेज पर आना है। होम पेज पर आने के बाद आप लोगों को ये जो एक्सप्लोर का ऑप्शन दिख रहा है लेफ्ट साइड में सबसे नीचे, इस पर क्लिक करना होगा थ्री लाइन्स पे। देन इसके बाद यहाँ पर आप लोगों के सामने कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, देख सकते हो गाइस। तो आप लोगों को क्या करना है कि आप लोगों का स्टेटस जानने के लिए कि आप लोगों का वोटर आईडी की प्रोसेस कहाँ तक कंप्लीट हुई है, तो स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने इस टाइप से आ जाएगा ऑप्शन। उसके बाद यहाँ पर जो रेफरेंस आईडी हमने आप लोगों को बताया था वही रेफरेंस आईडी आप लोगों को यहाँ पर डालना है और ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करके आपके voter id card का स्टेटस चेक कर लेना है। आई होप कि आप लोगों को इस वीडियो में कोई भी डाउट नहीं रह गया होगा गाइस। अगर कोई भी डाउट रह जाए तो प्लीज़ हमसे कमेंट करके इजीली क्लियर कर लीजिएगा। मिलते हैं गाइस किसी और नए वीडियो में किसी और नई ट्रिक के साथ। हम आपके सामने फिर से अवेलेबल होंगे। जब तक के लिए जय हिंद, thank you for watching.